कश्मीरी पंडितों की टारगेट किलिंग आखिरकार कब तक, यह अपने आप में एक अहम सवाल है, क्योंकि कश्मीरी पंडितों के दर्द के जो आंकड़े हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो वाकई हैरान और परेशान करेंगे, क्योंकि नाम पूछकर नाम पूछकर कब कब हत्याएं की गई, निशाने पर कब कब कश्मीरी पंडित रहे, तारीख के हिसाब से हम आपको बताएंगे। सबसे पहले जून 2020 का जिक्र करते हैं, जब जगह थी अनंतनाग और उसके बाद अनंतनाग में सरपंच अजय पंडित की हत्या कर दी जाती है। फिर इसके बाद निशाने पर कश्मीरी पंडित कब आते हैं, तारीख थी 5 अक्टूबर 2021, यही वो तारीख थी 5 अक्टूबर 2021। तब जगह श्रीनगर थी और दवा कारोबारी माखन लाल के साथ साथ तीन लोगों की हत्या कर दी जाती है। 7 अक्टूबर 2021 जगह वही श्रीनगर की आप देख रहे हैं। श्रीनगर की जगह में कहां पर स्कूल में दीपक चांद के साथ दो शिक्षकों की हत्या कर दी जाती है। फिर इसके बाद 9 नवंबर 2021 में श्रीनगर कारोबारी की हत्या होती है। कारोबारी संदीप मावा पर जानलेवा हमला कर दिया जाता है। फिर इसके बाद तारीख आती है 4 अप्रैल की। 4 अप्रैल जगह थी शोपियां, यहां पर दुकानदार सोनू कुमार पर जानलेवा हमला होता है। फिर इसके बाद तारीख आती है 12 मई। 12 मई को बड़गांव में सरकारी कर्मचारी राहुल भट्ट, जिसका जिक्र पूरा हिंदुस्तान कर रहा है, पूछकर हत्या कर दी जाती है। यानी एक के बाद एक हत्याएं पूछकर अटैक किया जाता है। कश्मीरी पंडितों के पलायन और पुनर्वास का भी यहां पर जिक्र बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि घाटी से पलायन करने वालों का आंकड़ा अब आपके सामने है। घाटी से पलायन करने वाले परिवार साठ हजार। फिर इसके बाद घाटी से बाहर बसे परिवारों का अगर मैं जिक्र करूं तो यह आंकड़ा पहुंचता है तेईस हजार के आसपास। पिछले कुछ सालों में जो कश्मीरी पंडित घाटी लौटने का जिक्र हम कर रहे हैं, दावा किया जा रहा है कि अड़तीस सौ परिवार है, लेकिन एक आंकड़ा यहां पर सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है। वो आंकड़ा यह कि अनुच्छेद 370 खत्म होने के बाद कितने कश्मीरी पंडित लौटे, तो उसका आंकड़ा आपके सामने 520। ऐसे में सवाल यह खड़ा होता है कि आतंक की कश्मीर फाइल्स आखिरकार कब बंद होगी? कश्मीरी पंडितों की टारगेट किलिंग आखिरकार क्यों की जा रही है और यह कब तक जारी रहेगी? क्यों की जा रही है, इसका सवाल बेहद आसान है, यह तो पूरा हिंदुस्तान जानता है। लेकिन कश्मीरी पंडितों के दर्द का अंत क्या सिर्फ कश्मीर फाइल्स बनकर हो जाएगा? नाम पूछकर हत्या का सिलसिला आखिरकार कब थमेगा? यह अपने आप में एक अहम सवाल है और इसी सवाल के साथ छोड़ के जा रहे हैं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।